विदान सबाद चुनाव से पहले यूपी की योगी सरकार युवाओं को बड़ी सोगात देने जा रही है दिसंबर के दूसरे अपते में प्रदेश की युवाओं को मुफ्त टैबलेट और स्मार्टफोन बाठी जाएंगे इसके लिए डीजी शक्ति नाम से एक पोर्टल बर आ गया है जिसे जल्द ही स्रीम योगी लाँच करेंगे चुनावी मौसम में वोटरों को लुभाने की कवायच जारी है बीजेपी की नजर सूबे के युवाओं वोटर्स पर है और युवाओं वोटर्स को साधने के लिए स्रीम योगी वादे के मुताबिक उन्हें स्मार्टफोन का तोफ़ा देने जा रहे हैं डिसंबर के दूसरे हफते से युवा लाभार्तियों को मुफ्त टाबलेट और स्मार्टफोन बाटे जाएंगे इसके लिए डीजी शक्ती नाम से एक पोर्टल भी बनाये गया है जिसे जल्द ही स्रीम योगी लाँच करेंगे उत्तर प्रदेश के अभिनंदनी मुख्यमंत्री अधन्य योगी आजित नाजी का निरए स्वागत योगी है अभिनंदन के योगी है इससे जहां उत्तर प्रदेश के इवाज समर्थ बनेंगे वो विज्ञान और तक्नीक में अपनी पारंगत हासिल कर सकेंगे वहीं बिबिल छेत्रों में इनुवेशन बढ़ेंगे उत्दोग को बढ़वा मिलेगा मुफ टैबलेट और स्माठफोन बाटनے के लिए एक फुल प्रूफ विवस्था की गई है पहली खेप में करिब 3 लाग टैबलेट और 5 लाग स्माठफोन बाटे जाएंगे चात्रों को फ्री स्मार्टफोन और टैबलेट के लिए कहीं भी पंजी करन कराने की जरुवत नहीं है पंजी करन से लेकर स्मार्टफोन और टैबलेट वितरन तक पूरी विवस्था निशुल कहे चात्रों का डेटा कॉलिजों की ओर से यूनिवरसिटी को दिया जाएगा यूनिवरसिटी के माध्यम से फीडिंग होगी सरकार की ओर से स्मार्टफोन और टैबलेट की खरीद के लिए जैम पोर्टल पर अब तक का सबसे बड़ा टेंडर जारी किया गया स्मार्टफोन और टैबलेट के लिए कई नामी कंपणियों ने टेंडर किया है इन कंपणियों में टैबलेट के लिए विश्टेल, सैमसंग और एसर, स्मार्टफोन के लिए लावा, सैमसंग और सैमसंग युनाइटिट शामिल है एक तरफ योगी सरकार यवाओं को तक्नीक से ताल मिलाने के लिए मुबाइल और टैबलेट दे कर सशक्त कर रही है